रबश्कार, JCLC, कैसे हैं बई? तो दोस्तों, आज एक जुलाई को फिजिक्स का उननीसवा पंच हम लोग सूट करने जा रहे हैं हब सब जानते हैं, बीस पंच हैं उननीसवा पंच सूट होने का मतलब है, एक से चोदा तक लगातार हो गए सत्रा, अठारा, बीस पहले जक्सिर बाहने कर दिये अब मेरे को केवल आज उननीसवा करना है और फिर पंदरा और सोला करना है तो ये उननीसवा पंच सूट होने के बाद, पंदरा और सोला दो आपके पास पंच परेंगे फिरिस के बागी तो ये हमारा प्रोमीज है कि ये आपके पास चार जुलाई से पहले परे आ जाएंगे ओके डियर, और दूसरी कुशी के बाद आप पता है केमेस्ट्री पंच भी हमारा स्टार्ट हो चुका है पराद हमारे अभी शेक बिस्रा का पहला और्गेनिक येमेस्ट्री का वीडियो उसका अप्लोड हो चुका है आठ जुलाई तक प्रोमीज है केमेस्ट्री के बीस के बीस पंच, फिजिक्स के बीस के बीस पंच और एक बहुत बड़ी गिफ्ट दे रहा हो बचो आपको, जेई के भी 2020 और 2021 के जेई मैन के जो पेपर है वो टोटल 22 पेपर है, उनको भी टोपिक वाई, फिजिक्स केमेस्ट्री और मैथ के सारे वीडियो अपलोड करेंगे तो फिजिस केमेस्ट्री ये वीडियो दोस्तों, नीट में भी काम आएंगे, जेई में भी काम आएंगे मेरी रिक्वस्ट है उनको भी निकाल लेना, वो इस सेल्सी सीकर यूटूब चैनल पे एक आपसे निवेदन है, सेल्सी सीकर जो फेस्बूग पेज है, उस पे डेली साड़े छे लाई हुआएं दोस्तों मैं डेली आदी गंटे बहुत छे बाते होती है, मैं आपको विस्वास दिला सकता हूँ वो आदी गंटा आपके साड़े तेस कंटे को बहुत फ्रूट्फिल कर देगा, इसके लावा आपसे वही अपील, आपको कोई दिक्कत आती है, आप जेई नीट 2020 के हिंदुस्तार के कोई भी स्टूटेंट हो, आप मेरे खुद के नमबर डबल नाइन, टूएट सेवन, थ सारा मेटर, जहां से 45 में से राउंड फिगर में 6 से 8 कुशन तक नीट में आते हैं, और ये वो परशन है, जो हर उस बच्चे के सही होते हैं, जो सेलेक्शन रेंज का बच्चा है, और मेरा ऐसा मानना है, तो अन्बो कहता है, जिसके ये गलत हो जाते हैं, वो सेलेक्शन र फिलन से दुगनी है, और दस गुनी है, करम से दातू की स्तेय पे गिरते हैं, तो दोनु कंडिशन में जो इलक्ट्रोंस भार निकलते हैं, उनके मैक्जिमम विलोस्टी का अनुपात क्या है, रेशियो क्या है, ठीक है, पेज खाली करें, प्रशन को करने से पहले, अब फो ये कोई पदार्त है, वो इनाभिक है, लोग ट्रण चारों और गूम रहे हैं, आप सब जानते हैं, इस पे कोई हम लोग फोटोन आप्तित करते हैं, ठीक है डियर, इस फोटोन की इनर्जी है मानलो ह नू, इस बेटरियल का वरक फ्रंक्शन है डबलू नोट, ठीक है डियर तो इसकी इक्वेशन बनेगी, ह नू इक्वल टू डबलू नोट प्लस हाप मवी स्कुएर, सिंपल एक्जामपल है, माना इसका वरक फ्रंक्शन है चार इलक्टोन वोल्ट, आप इस पे च्छै इलक्टोन वोल्ट का फोटोन डाल दोगे न, तो चार इलक्टोन वोल्ट त और दूसरी आप जानते हैं, यदि वरक फ्रंक्शन चार इलक्टोन वोल्ट है, उससे कम डालोगे, तो चाहे एक डाल दो, चाहे अनन डाल दो, कभी भी इलक्टोन का इमिशन नहीं होता है, क्योंकि याद रखो, एक फोटोन का समन्द किसे होता है, एक इलक्टोन से होता ह यहां दो बात और सुन लो, यदि incident photon की frequency बढ़ाई जाती है, तो emit electron की energy बढ़ेगी, और यदि incident photon की तीवरता बढ़ाई जाती है, intensity बढ़ाई जाती है, तो current बढ़ती है, number of photon जादा होंगे, तो number of electron जादा निकलेंगे, number of electron जादा निकलेंगे, तो i equal to dq by dt धारा जादा वहेगी तो यह बहुत है क्यूशन है आपकी photon की आ वर्ती बढ़ाओगे तो विभव बढ़ता है और ती वर्ता बढ़ाओगे तो धारा बढ़ती है यानि intensity का समंद करंट से है frequency का समंद voltage से है जिसको अपन stopping voltage कहते है जिसको निरोदिभव कहते है बात पले पड़ दो है आपकी आप देखो h new equal to w note plus half mu square h new क्या है incident photon की energy आपकी photon की उर्जा w note क्या है function कारिय फलन half mu square क्या है उत सर्जित emit electron की kinetic energy थोड़ा से उसको और modify करू तो यह ऐसे बन जारता है h new note plus ev0 what is v0? stopping potential दोस्तों यदि इस reaction को मैं थोड़ा सा equation उपने लूँ तो आप सब जानते हैं dear कि ev note equal to h new minus h new note यदि आप इस v note को यहां रखो तो h upon e new minus h upon e new note अब आप यहां देखो इसको मैं y कहूं this is y equal to mx minus c देखो h constant e constant new note क्या है threshold frequency देहली आवरती तो एक पदात के लिए change नहीं होती है यह सारा खेल क्या है constant c हो गया यहां new क्या है variable frequency v dot क्या है stopping potential तो y equal to mx minus c दोस्तों याद करो इसी पर बाकाइदा photo electric equation बड़ी और इसका graph खेशते हैं तो आप इधर देखो dear y पे कौन है v note और यह तो कौन है h upon c तो slope है यह new है तो याद करो dear ऐसे इसका graph आता है y equal to mx minus c it's right photo electric field का मूल करेक्टर है याद करो c की slope इसकी slope क्या है theta किसके बरावर है h upon e के बरावर है e equal you आप जानते हो दोस्तों पहली बार इस equation से Planck coefficient का मान निकला था इसलिए इस equation पर Ice 10 को noble पुरुषकार दिया गया था clear Ice 10 को इस पे noble पुरुषकार दिया गया था क्योंकि Planck constant की value ही आप जानते हो mode physics का आधार है modern physics में photon का पता नहीं है photon h का पता नहीं होता तो photon का पता नहीं होता तो दोस्तों modern physics का साथ रूप ही कुछ और होता आज इसलिए यह आपके सामने एक बहुत सी प्यारी इसको बलते है Ice 10 की प्रकास विजू से सभी एकर photo electric equation of Ice 10 याद है ला अक्सर जब भी बात आती है Ice 10 की लोगों लगता Ice 10 का E equal to MC स्कार बहुत काम का है उस पे मिला हो और नुर्पुसकार लेकिन इस पे दिया है नुर्पुसकार आईस्टिन को clear फिर सुन लो incident photon की energy work function और emit electron की kinetic energy फिर सुन लो incident photon की आवर्ती बढ़ाओगे तो विभव बढ़ता है तीवर्ता बढ़ाओगे तो धारा बढ़ती है frequency equal to potential intensity equal to current ठीक है पुतरो अब अपने इस कुश्शन पे आते देखो क्या कहता है कहता है photon के two stream of photons देखो दो पुझ फोटोन के पदार्त यहां भी वोई है यहां भी वोई है यानि matter नहीं बदला न तो यहां भी डबलू नोट और यहां भी डबलू नोट यहां पर एक photon डाला यहां पर कोई photon डाला एक बाद गाठ भान ले भई एक photon का समझ किसे होगा एक electron से अगला साब कहता है photon के दो पुझ जिनकी उरजा दातू के कारिय अपरन से दुगनी है और दसुगनी है यहां डबलू नोट है तो इस दोस्तों यहां जो h new नोट है वो क्या है two w नोट है और यहां ten time है तो यहां जो h new है वो क्या है ten w नोट है clear अब वो कहता है कि जो electron निकलेंगे उनकी velocity क्या होगी लोग मैं तेरे लिए थोड़ा color change करूँ तेरी बात धान दे पुतर इसको मैं कह दूँ e equal to w नोट plus half mv square अपना ऐसा बोज़ दे इसको कोई दिक्कत नहीं ठीक है अब मैं w नोट को यदि w नोट कहूँ तो मेरा e क्या होगा two w नोट plus क्या है half mv1 square बोल दो पहला case है ना इसके v1 बोल दिया आगे चलो आगे अगला कहता है w नोट देख भाई w नोट ते नहीं हुआ क्यों matter वोई है ना तब जब तक है matter नहीं बदलेगा तब तक वरफ भंक्षन है नहीं बदलेगा पड़ यह क्या हो गया 10 w नोट plus half mv2 square बोल हाया ना अब मैं इधर वाले खाली करो तेरे लिए अब वहाँ देख तेरे सामने है इधर आएगा डबलू नोट इधर क्या आएगा 9 w नोट पूरी बात कर तेरे लिए half mv1 square equal to w नोट half mv2 square equal to 9 w नोट ठीक है डियर ले यह एक को दो से डिवाइड कर ले color change कर ले color change कर दिया यह cancel out होगे यह cancel out होगे यह तेरे सामने साफ साफ है v1 upon v2 equal to 1 upon 9 तो 1 upon 3 आंसर क्या आगया भया 1 upon 3 पता को जिकत विश्वास के साथ कह सकता हूँ अन्भू से कह सकता हूँ यह 26 जुलाई की problem है ओके थैंक्यू दोस्तो क्यूशन नमर 2 यह हमारी battery wave की बहुँची problem है देखो यहाँ दो तिन बहुची formula है डी ब्रोगली की wavelength डी ब्रोगली तरंग धहरिये के formula होते है बड़ अच्छे formula उर्जा के formula होते है देख डियर एक simple सा formula होता है हमारे सामने कि E equal to S C upon lambda कहीं को दिकत नहीं चलो जी एक अपन जानते है S C upon lambda और E equal to क्या होता है MC square भी होता है आप C से C cancel out कर दें तो यह तेरा क्या बन गया H by lambda equal to MC MC क्या हो गया P सब वे क्या होता है mass multiple velocity अब दोस्तों यहाँ परकास के वे की बात करनी होगी तो आपके सामने formula आगया है P equal to H by lambda बोलाया ना अब याद कर एक बहुत सुन्दर formula है एक मेरा बहुत सुन्दर और मेरा प्रिया formula है क्या धान दे मेरे साथ E equal to H by V square A काम कर M से उपर multiply कर M से उपर multiply कर तो E equal to क्या है M square V square 2M M क्या होता है M V क्या हो P तो ये तेरे सामने सामने क्या आगया E equal to P square 2M यहाँ जगे नहीं है तो मैं यहाँ नोट कर लू तो तेरे सामने सामने क्या आगया P equal to root 2M इने आगया P equal root है 2M E आगया ले तो इसको तो यहाँ पूट कर सकता है तेरा यह जो lambda है λیمڈا क्या है हYP है तो दोस्तो P का मान क्या आगया रूट है 2ME क्लियर E क्या है गतीज उरजा मैं सब को मिटा दूँ तो मेरे सामने फॉमुला क्या है मेरा मास्त फॉमुला है लेम्डा इकल 2H 2ME मैं सब को तर्ले कर रहा हूँ गतिज उर्जा उर्जा बोलता है कार ये बोल तो कारिये तो जानता क्या होता है आवेश गुना विबो अंतर बोलाई ये न Q multiply V तो दोस्तों लेमडा idag equal to क्या आगया H M 2 Q V ये लए ये है कि कोई Q charge का particle M mass का particle V velocity से move करता है तो दोस्तो लेमडा का फॉमुला होगा H upon root 2 MQV हाँ डियर तो लेमडा equal to H upon root 2 MQV ये V सोरी ये गलत बोलगे हमाँ ये V विवह हो है ये V हमारा विवह हो है ठीक है डियर तो ये सबसे प्यारा फॉमुला बना तो फिर से आपके रिस्कों कर दूँ लेमडा equal to H 2 MQV का under the roots proton है तो उसका MQ आजाएगा electron है तो उसका MQ आजाएगा कोई भी particle है photon का नहीं है रही है क्योंकि photon का क्यों क्यों होता है 0 याद करो photon का तो rest mass भी 0 है और rest charge भी 0 है ये फॉमुला photon का नहीं है photon का एक ही formula है P equal to H Y लेमडा ये काम है का photon में तो ठीक है डियर तो ये आपके सामने formula हो गया बस बिटा दूँ अब आजा तेरे प्रशन पे क्या कहता है V1 V2 विभाव से तवरीत एक proton एक deutron लेमडा का नुपाद क्या है root 2 is to 1 तो कहता है V1 V2 का नुपाद क्या होगा बैया आजा लेमडा इक्वल टू H root 2 MQB सीख ले सोल्ड करना सबसे परे formula लिखो formula लिखने के बाद कुछ चीजें constant होती है तो अगला साप साप कह रहा है दोस्तों कि V1 V2 विभाव से तवरीत है proton और डूट्रोन है लेमडा का रेश्यो दिया हुआ है V1 V2 अरेश्यो निकालना है तो देखो लेमडा के पिछे बनाएगा M के पिछे बनाएगा Q के पिछे बनाएगा और दोस्तों V के पिछे भी बनाएगा क्योंकि V1 V2 तो आपको निकाल नहीं है H constant है अब आगे चलें एक तो दोस्तों प्रोटोन है जो तो 1H1 होता है एक डूट्रोन है जो 1H2 होता है ठीक है अब आवेश तो प्रोटोन का भी एक है और डूट्रोन का भी एक है इसलिए चाओ तो Q के पिछे 1,2 आप है मत लगाओ पड़ मास की बात करें तो दोस्तों प्रोट TOP के मास को एक क होगे तो डूटोन के मास को आपको 2 करना पडेगा उसको 1MU के दो उसको 2MU के दो बट उए की बात पर a k e को M के देंगे a k e को 2M के देंगे वापस मेnh sagen fault हो जाएंगे तो चीज को थोड़ा सा और मोडिफाई करना चाहें तो अपना ऐसे लिखेंगे अलफा प्रोटोन बटे अलफा डूटोन इक्वल टू रूट में दो अठादो दूरूत में पड़ेगी M डूटोन क्यों अठादो चाहे क्यों क्यों जो प्रोटोन का है कोई डूटोन का है कोई दिक्कत नहीं है V डूटोन निचे M प्रोटोन V डूटोन बो हां या ना ठीक है डियर आपके सामने इदका रिश्यों दियावा है ये मिटा दो तेरे लिए में लेमडा पी अपॉन लेमडा डी क्या है रहा भया root 2 is 2 1 okay dear आजा M D उसको तू 2 M कह दे V D को क्या बोल दे चलिए V D बोल दे और इस M P को क्या बोल दे M बोल दे और V D को क्या बोल दे V ये तेरा सोरी सोरी ये ये प्रोटोन इसको V प्रोटोन बोल दे देखिए इससे cancel out हो गया अब इधर दोस्तों ये root में है square कर तो जैसे square करेगा तो ये क्या बनेगा 2 is 2 1 इसस 2 V डूटोन बटा V प्रोटोन ठीक है डियर ये इससे cancel out हो गया तो आज ratio क्या आगया 1 is 2 1 ratio क्या आगया डियर 1 is 2 1 ठीक है तो दोस्तों क्यूशन देखने में बहुत अच्छा है एक्जाम में करीब करीब आता है और इसके सारे formula आपको मैंने निकाल के बता दिये फिर सुन लो lambda equal to h upon root 2 m q v आया कहां से पूरी बात वी गांट बन ले या आता है एक्जाम में आजाओ दोस्तों तीसरा question second जैसा ही है देखो master formula क्या है lambda h upon m 2 q v अब ये इसको मैं electron में convert करूँ और एक्जाम में तो सोचे मैं h का मान भी रखो m का भी रखो q का भी रखो और फिर निकालू कभी नहीं होने वाला है तो दोस्तों इसको याद भी करना पड़ेगा electron के लिए 12.27 root V इन अंगस्टन जयाद रखना पड़ेगा यहाँ बहुत पराप्राइट पजनता रहे पताँ इसने क्या पुछा है मुझे ने पता 12.27 का स्क्वाइड दोस्तों 150 होता 12.27 कई बार पुछता हो एक electron को 150 वोल्ट से तवरित किया जाए दोस्तों जैसे 150 फूट करोगे यह कट जाता लेमडा का मान क्याता है एक अंगस्टन का जाता यह शांदर पुछन इसका देख ले 150 कर root number 50 कर 12 को 12 से multiply कर 144 हो गया लग लग बस यह master formula अब तु सोच यह कैसे आया भया कैसे हालिक S का मान रख M का मान रख कर गुणा बाग 6 मिंट लगेंगी यह ते तरह आदा टाइम दो पूरा जै फिसका तो लेमडा इकोल इलक्ट्रोन 12.27 root V अंगस्टन अब अगला साब कहता है इसको बटा दूँ मैं वो कहता है एक इलक्ट्रोन को कितने वोल्ट से तवरित किया जाए कि आपकी लेमडा क्या हो जाए 0.5 अंगस्टन हो जाए ले भईया यह 0.5 यह तेरा 12.27 यह तेरा root V ठीक है डियर अब सिंबल से बात है यार यह तेरा 0.5 है इसको आगे गुणा भाग करेंगे आपन तो गुणा भाग करेंगे तो देगे बात है इसको उठा 5 को यह क्या हो गया तेरा पांच बटे 10 हो गया एक यह बात है 0.5 by 10 1 by 2 कर ले इसको तो इसको तो 1 by 2 करेगा तो ये 12.27 root V से कुछ कम आएगा और 625 से तेरी और भाया सौरे 600 गास पास कहें तो भाया एगजेट गुना भाग करने पड़ेगी को रास्ता नहीं है उसका स्काइर होगा 602 पाइंट अब तेरे मेरे हाथ में नहीं है एक्जाम में दे 600 पे एक होता तो मैं सिदा कर देता गुनाबा करने है अच्छा कुछन हो गया मुद्दे की बात को नहीं है इसमें दोस्तों मुद्दे की बात यह है लेमडा इक्वल टू बारा पॉंट दो साथ बटे रूट वी अंगस्टरंग और यह याद नहीं है तो मैं भी जाता हूँ उस आद्वी ने पूरी साल कोई पढ़ाई भी नहीं किये तेंकियो चोथा कुछन दोस्तों अक्सरे आप जानते हो अक्सरे की लेमडा मिनिमम का फोमला आप सब जानते हो क्या होता है बारा हजार तीन सो पिछेतर अपोन वी अंगस्टरंग लेकिन लेकिन मोस्ट ली टीचर्स भी और बुक्स भी इसको बारा हजार चार सो भी बोलती है वी अंगस्टरंग एक बास सुना बेटा इस मेटर वेव में ये तीन-चार डेटा है जो याद रखने आपको उसके लाब मेटर वेव कुछ भी नहीं है अब डेटा याद नहीं है प्रोटोन का, इलोक्टोन का, डूटोन का एक अलफा कन का है ये चार डेटा जो मेरे हर साथी ने क्लास लिखा रखे हैं आपको हो गया तो लेमडा मिनिमम जील तो यह होता है तो चार सो काम लेते हैं अब वो कहता है कि 50 किलो वोल्ट है तो वी कामान क्या पूट कर दो 50 किलो वोल्ट पूट कर लो तो ये 12,000 450 किलो वोल्ट है ने 50,000 देख लड़के, उपर 12,000 है नीचे 50,000 है 12,48 एक पटे 4 एक बटे चार का मतलब 0.25 के आसपास है तो 0.25 के आसपास है अब ये सिदा करना होता है एक्जामे ऐसे पूरी गुणा पाक नहीं होती है समझे रहा है बारह आजार तो बारह आजार है नीचे 50,000 है बारे चोक 48,000 हो गया एक बटे चार आगया पाइन टूफा ये पागया आज़र आगया दोस्तों क्यूशन नमबर 5 पर आने से पहले एक्सरे पर जाने से पहले मैं थोड़ा सा आपको एक चीज़ बता देगा एक्सरे में एक्जामें क्या होता है एक हाई इनर्जिक एलेक्ट्रोन होता है जो जाके दक्सरे पर टकराता है और वहाँ एक गिटना घठती है उसको अक्सरे कहते हैं दो बास सुनो यहाँ दो प्रकार के स्पेक्ट्रम बनते हैं एका नाम है सतत एका नाम है अभिलाक्षनिक continuous और क्रेक्टिस्ट्री करो है सतत स्पेक्ट्रम है वो उसके अटोमिक मास पर डिपेंड करता है continuous स्पेक्ट्रम डिपेंड सोन अटोमिक मास वन इज क्रेक्टिस्ट्री करो है अभिलाक्षनिक करो है जो दोस्तों डिपेंड करता है उसके अटोमिक नमबर पर यहाँ एक मोजले का नियम है मोजले का नियम दोस्तो ऐसे बनता है root new equal to a z minus b root new frequency है a और b constant है z उसका atomic number है अब a constant है z minus b को अपन b को ignore करके इसको अपन यूँ भी लिख सकते है root new directly proportional z आप थोड़ा इसका square कर लो तो आप जानते हो new directly proportional क्या होगा z square दोस्तो जहाँ new लिखा होता है वहाँ आप एक बटा lambda लिख सकते हो एक ही बात होती है new lambda inverse होते है तो आपके सामने सामने z या lambda inversely proposed है दोस्तों क्या आगया z square lambda inversely proposed है z square तो यह आपका इसका first answer आगया यह किसका नियम है धान चाओ क्लास का मोजलिय का नियम है याद करो सबस्त पता लग रहा है lambda बोलो frequency बोलो यह सब energy है पर फोटन energy क्या होती है या तो e equal to h new है या equal to h c by lambda है तो dR वो energy है ठीक है छोड़ी सी बात को link करूं chemistry मा जा एक topic होता आवर्षानिक प्रूडिक table तो जो modern chemistry में टेबल है याद करें प्रूडिक table का आधार क्या था atomic mass परमानू भार जो आधुनिक आवर्षार नहीं है उसका base कोन है atomic number परमानू करमान के और दोस्तों इसकी खोज कहां से हुई थी मोजलिय की नियम से हुई थी तो अखीकर देखा जाए साइद में सही बोल रहा हूँ आधुनिक table जो है उसका कौन है उसका मूल बताने वाला मोजलिय है ये दोस्तों मोजलिय का नियम है ओके थेंक्यू दोस्तों क्यूश्ट नमर 6 इसको पढ़ते मुझे रहे केलफा दिखाई दे रहा है चलो कुछों से भारा आजा भाया ये पताऊंगा पहले मैं देखो डियर एटोमिक स्ट्रेक्चर में ऐसे लेर होती है फास्ट सेकेंड थार्ड फोर्थ फिर उपर डैस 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 इसको के कहते हैं इसको एल कहते हैं इसको एम कहते हैं इसको एन कहते हैं तेरे कुछ चार पाच आ रखनी होंगी के एल एम एन याद रख एक करम याद रख के एल एम एन और एक करम याद रखना पढ़ेगा अलफा बीटा गामा डिल्टा गांट बाल दे इसको यदि कोई electrodrotron यहां से यहां जम्प लगाता है 2 से 1 में जम्प लगाता है तो दोस्तों इसको हम कहेंगे K-Alpha तो K-Alpha का मतलब N1 का मान तो 1 है और N2 का मान 2 है K-का मतलब N1-1 N2-2 और दोस्तों यदि यह यहां से जंप लगाता है तो इसको पर क्या कहींगे के बीटा ओ पुतर एन वन का मान तो फिर वन है और एन टू का मान क्या हो गया थ्री बात पले पड़ गई लेट तो आ कलर चेंज कर दूँ और यह दि दोस्तों यह स्पोच करो देखो तो दोस्तों यह एल बीटा है समझे देख फस्त को के कहते हैं सेकिंड को एल कहते हैं एल तो हो गया अब ठीक अगले से कुदे कौन है अलफा उस से कुदे कौन है बीटा तो एल बीटा तो एल बीटा का एन वन तो क्या हो गया दो और N2 क्या हो गया चार बात बोलाएं ते रहे यह इनर्जी लेवल इसको बोलते है क्रैटिस्टिक कर रहो है अभी लाक्स तो भी वकिर बोलते हैं को के अलफा के भी तो याद कर ले के अलफा बीटा गामा डिलता है अग्जामें बहुत बार आता है अब तु खुद सोच मैंने तेरे को पूरा समझा दिया ना तो तेरे को कहीं दिखत ने साब कहता है इतनी लेमडा तरंग भेरे के टंगस्टन पे के अलफा रेखा इमिट होती है तो इस परमानू के लिए के वए एल के बीच का उरजा अंतरार बता देख डियर क्यों दिमाग लगा रहा है के अलफा के अलफा का मतलब है रहा सेकिंड से फस्ट में आया है सेकिंड से फस्ट में ये एक फोटोन जंप करवा रहा है फोटोन जंप करवा रहा है तो हम ज़र जानते हैं दोस्तो E की value क्या होगी delta E लिए बोलते क्या प्रच पड़ता है delta E equal to क्या है S by lambda पता कहां दिक्कत है यार delta E equal to S by lambda तो lambda तेरे को दोस्त दिया हुआ है तेरे को क्या निकालना है केवल इसका delta E निकालना है अचा इनर्जी का डिफरेंस निकालना है कोई दिक्कत ही नहीं है तो भया H की value पूट कर ले C के वली पूट कर ले लेमडा के वली पूट कर ले अब आंस्वर दिये हैं electron volt में तो 1.6 multiply 10 to power minus 90 दिवाइड कर दे वो change किसमे हो जाएगा electron volt में यह सारी value पूट करेगा दोस्ते तो इसका आंसर जो आ रहा है वो आ रहा है 59 kilo electron volt 59 kilo electron volt यह गुणा भाग करके मतर टैवेस्टने करना चाहूंगा डेल्टा E equal to S C by lambda H की value जानता है तो 6.64 multiply 10 to power minus 34 C क्या होता है 3 multiply 10 to power 8 lambda यह रहा 021 यह दोस्तो नुक्लिर फीजिक्स का एक बहुत अच्छा क्यूशन है यह सब्सक्राइगा mass defects दर्वेमान चेटी उर्जा से दर्वेमान और दर्वेमान से उर्जा यह दुनिया के रीत है कि mass ना नस्ट होता ना पैदा होता है उर्जा नस्ट होती है ना पैदा होती है यह क्यों अपना रूप चेंज करते है mass to formula E equal to mc square इस प्रस्ण में क्या होगा सुरो प्रस्ण क्या हो छोड़ो वो क्या कहता है आपके लिए कुरी बात करो यह कहता है 1s2 प्लस 1s2 मिलके एक alpha party बनाएंगे और एक Q उर्जा निकालेंगे दोस्तो common sense के बात है इधर का mass ज़्यादा है इधर का mass कम है तो जो mass कमी हुई जो mass में decay हुआ जो mass defect हुआ वो किसम चेंज हो गया energy में और यह पूछता भईया बताओ क्यों का मान क्या है तो दोस्तो इस सिधा सा formula हुता E equal to delta m c square एक तो एक हांट बाल दे भईया अब delta m क्या है delta m दोस्तो mass defect है तो mass defect क्या होगा left side का mass minus right side का mass और देखो मजाग से लेक्टिक क्यों देता सब कुछ दिया हुआ है left side का mass दिया हुआ है right side का mass दिया हुआ है बोलते हैं deuterium दो से क्यों जो इसका है वोसे इसका रहेगा minus mass of alpha particle बोल बोल multiply कोण है तो पर पर डेल्टा म निकालों तेरे लिए मैं ये मैं तेरे delta म निकालों तेरे लिए मैं ठीक है इसको मिटा दो तेरे लिए मैं atomic mass उनिटी में होता है u का मतलब fix रहे minus m alpha कितना डी है 4.0024 बोल हाँ आना 2 से गुणा कर दिया minus इसको कर दिया तेरे लिए पूरा कर रहा हूँ इसको 2 से multiply कर ये कितना हुआ 8 ये तेरा 2 ये तेरा 0 ये तेरा 4 minus 4.0024 ये तेरे सामने क्या है 4.028 ये तेरा इसका क्या आगया mass defect आगया एक बात और याद कर ले यदि कहीं एक AMU का mass defect होता है तो उससे इनर्जी निकलती है 931 मेगा इलोक्ट्रोन वोल्ट इसके लिए तेरे को कहीं दिमाग लगाने आव सकता नहीं है और ये याद नहीं है तो नमस्कार पहले छोड़े नीट की बजादी है एक AMU mass defect जहां भी कहीं होगा तो वहाँ energy develop होगी 931 मेगा इलोक्ट्रोन वोल्ट दोस्तो आपके सामने है इसमें जो mass defect हो रहा है जो difference आएगा उसको 931 से multiply कर देना ये दोस्तो लगभग आपका आएगा 24 मेगा इलोक्ट्रोन वोल्ट मैंने पूरा तेहले गुनाबाद किया है कहें इसमें आप पैनिक नहीं हो आप इस formula की जूरूत नहीं परते मेरे को मुझे आद सिदा मैं इसकी बात ही नहीं करूँगा मैं तो सिदा मास्ट डिफेक्ट निकाल लूँगा वो किस में दिया वा मुझे यू का मतलब A.M.U है ये यूनिट जो दियुए है यालेड़ी A.M.U मास्ट इनतर ही है ये इसका मतलब A. U. के अंदर ही है ये अटोमिक मास्ट इनतर होती है दो सब्द होते हैं, half life और average life, दो इस सब्दें स्टोपिक में half life और average life T alpha T beta है, इस पदारत में एक साथ alpha beta निकालें कोई दिकत नहीं है बही है, एक साथ alpha beta निकालो न दोस्तो, तो simple lambda निकाल लो यार, lambda alpha प्लस lambda beta, तो alpha का dk भी हो रहा है बीटा का dk भी हो रहा है, लेम्डा क्या dk कोफिशेंट है तो लेम्डा एक्वल टू लेम्डा अलफा प्लस लेम्डा बीटा ओ लड़के याद कर रहे, t average जो है वो एक बटे लेम्डा होता है ओ t half जो है याद कर याद कर, वो 6.693 अपून लेम्डा होता है बुल गया गया, T average है, 1 upon lambda है, this is O7, this is half like 0.693 by lambda होता है, बैस, यह लिए तरे सामने हो गया, यह resultant कर दे, तो 1 by T, यह तरे सामने, 1 by T alpha, plus 1 by T beta, अरे पर्चिनों जोडते हैं, पेरे दिल को मिड़े हो गया न, यार, उल्टा करेगा, तो T alpha, multiply T beta upon T alpha, plus T beta, यह लिए तरे सामने T average equal to 1 by lambda, T half equal to 0.693 by lambda, यह बहुत अचार रेशन है, आगे बहुत काम है, क्रिशनों मेरे को, T half life है, एक आपकी ओसत life है, ओके, thank you, दोस्तो, क्यूशन नंबर 9 को पढ़ने से पहले, एक data आपको याद करना है, इस model खिल डेटाओं का है, एक electron और एक positron, जो जानते हो, एक particle और anti-partial होते हैं, जब यह दोनों मिलते हैं, तो nust होते हैं, एक बहुत परापूंट करना हो जा मैं, यह जब दोनों मिलते हैं, नust होके, जो energy का एक photon निकालते हैं, वो photon होता है, दोस्तो, 1.02 mega electron volt, यानि, electron और positron का mass defect है ना, उससे energy convert होती है ना, वो होती है, 1.02 mega electron, कि 2.42 का इसनी एक photon डाला, तो देख डियर, 2.42 के photon में, 1.02 जो है, वो तो दोस्त तेरी change हो गई, वो तो consumption होगी, पिर production में, बाकी कितनी बच गई, 1.4, अब 1.4 तेरी divide, उज़े दोनों में, आधी electron में, आधी electron में, कितनी, 0.7a या answer आ गया, 0.7 mega electron volt तो कहता है, परतेकन क गर्जर जागे रहे हैं, बात ले पड़ी, फिर सुन देकना, बानदार इसे, electron, positron का जो पेर production होता है, उससे energy जो इनर्जी बनती है, वो होती है, 1.02 mega electron volt, या यूँ कह दू, मुझे करना पेर production, मुझे electron positron निकालने हैं, तो मुझे कहें से भी 1.02 mega electron volt की energy देनी होगी, मैं फोर, वो आद याद दिवाइड हो जाएगी, बहुत सिंपल अप्रोच है, 0.07 mega electron volt, ओके थैंग्यू, दोस्तों, question number 10, ये अमरी बामर स्रेणी, लाइमें स्रेणी, थोड़ी बात करनें इसके बारे में, आजाओ, वो कहता है, बामर स्रेणी की नूंतम और अधिक्तम आजो, देखो डियर, फरस्ट भी कूदता तो कूद मनती है, लाइमन, सेक्ट तो बामर, तो ये फिक्स हो गया, बामर का एनवन तो क्या होता है, अब देख डियर, कलर चेंज कर लें, ठीक अगले से कूद के आता है, तो इससे कम इनरजी का फोटोन नहीं निकल सकता, दान इससे कम इनरजी का फोटोन नहीं निकल सकता, तो लेंड़ा इससे जादा नहीं हो सकता, क्योंकि इनरजी लेंड़ा एक दूसरे इनवर्स होती है, तो लेंड़ा मैक्सिमम के लिए एन्टू का मान क्या हो गया, तीन, और मैक्सिमम इनरजी कहा से आएगी, अनन से, इससे इनर्जी नहीं आसकती यानि इस से कम लेमडा नहीं आसकता तो लेमडा एन्वन तो वह दो रहेगा तो लेमडा मिनिमम के लिए एन्टू क्या हो जाएगा इन्फिनिटी बोलाया ना लाइमन यहां पर होता है बामर है तो बामर का एन्वन टू होगा अब आप देखो ठीक अ अमर में N2 का मान क्या होगा? 3 और अनन्द से कूद क्या है? उससे ज़्यादा निर्जी नहीं हो सकती तो उससे कम लेमडा नहीं हो सकता वो लेमडा मिन्मिमूम क्या होगा आपका? इनफिनिटी बैस अब ज़राब कुषिन वाजाओ भईया आज वो कुछन क्या कहता डियर इनको मिटा दू तेरे लिए मैं अब अकरासाप कहता है बामर स्रेने की नूनतम अधिकतम लेम्डा आजा डियर अब हम सब जानते है भहिया फोमुला क्या होता है एक बटा लेम्डा होता जाना न आर N1 स्कायर माइनस N2 स्कायर थोड़ा सा लंबा है पर करूँ अब उड़ पे आजा दोस्त लेम्डा मिनीमम आजा लेम्डा मिनीमम बामर लगाना जरूर नहीं है क्यों बामर बामर है इसले बामर से लेम्डा मिनीमम आर बोल भई N1 का मान तो क्या है दो दूनी चार लेमडा मिनिमम क्या है अनंत है तो जीरो हो जाएगा बोल हाँ आना तो तेरे सामने सामने ये तो क्या आ गया आर भाई फोर आ गया बोल आया कर नहीं आया तो तेरे सामने सामने लेमडा मिनिमम का मान तो फोर भाई आर हो गया मिटा दू, ए, मिटा दिया अब तू चल, लेम्डा मेक्जिमम तो 1 बाई लेम्डा मेक्जिमम आर, N1 की वेल्यू क्या है 2 का स्क्वाइर 4 N2 क्या है, 3 का स्क्वाइर 9 ओके डियर, यहाँ थोड़े से कुछ लोग गलती करते हैं कई बार दोस्तो, 9 चोग 36 कितने बार भाग गया, 9 बार कितने बार गया, 4 बार यह कितना बचा रहे है, 5 आर अपोन 36 यह कोण है, लेम्डा मेक्जिमम वो है, लेम्डा मिनिमम, अग्ला साब कहता है, मिनिमम और मेक्जिम का देश्यों बताओ, ठीक है डियर यह लेम्डा मिनिममम अपने, हाँ, नोट को लो लग से एक बार, तिरे लिए रिटाने बारना पड़े तिरे को, लेम्डा मिनिमम क्या है, 4 बाई आर बाइस अपने को क्या चीए डियर लेम्डा मिनिमम यह ले, लेम्डा मिनिमम अपोन लेम्डा maximum, तो देख what is lambda minimum 4 बटे 8 what is lambda maximum तो lambda maximum है 36 बटे 5 आर 36 upon 5 आर, देख आर से आर काट दे इसको काट दे से 9 चोग 36, आंसर क्या आ गया, 5 बटे 9 आंसर क्या आ गया, 5 बटे 9 देख डियर कहीं जल्दी बाजी बत कर जल्दी बाजी में कोई काम नहीं हो, तभी गड़ता है तेरे को बामर का पता होना चीए, लाइमन का पता होना चीए ठीक अगले से आता है वो इनर्जी मिनिमम है, लेमडा मेक्जिमम है अनन्च से आता है, लेमडा मेक्जिमम है इनर्जी मेक्जिमम है, लेमिडा मिनिमम है, ओके, थेंक्यू, डियर, किस्टोर नुबर 11, इस परस्रकों करने से पहले एक मेरा फंडा है, सीडी चड़ना, और सीडी उतरना, एक हाप लाइफ को मैं एक सीडी बोलता हूँ, यह मेरा एक पड़ा कॉंसेप्ट है, बहुत काम आएगा, चलो जी, मैं किस्टोर शुरू करता हूँ, अगला कहता है, एक्टिविटी ओफ इस सेंपल 64 मल्टिप्लाइ 10 तू पावर माइनस 5 क्यूरी, किसी समय सकेरियता चोच सेट है, इस को बूल जाओ, पावर को बूल जाओ, हाप लाइफ इस थ्री डे, तीन दिन अर्द है, एक सेटी कितनी दिन की है, तो वो कहता है, एक्टिविटी ओफ इस फाइप मल्टिप्लाइ 10 तू पावर माइनस 6 क्यूरी, कितनी दिन बाद होगी, अब इस फाइप मल्टिप्लाइ 10 तू पावर 6 क्यूरी कितनी दिन बाद होगी, अब इसो चक्कर पढ़ता देख सेटों, आप 64 मल्टिप्लाइ 10 तू पावर माइनस 5 पे हो, ठीक है डियर, और यहां से आपको लाना है, तो यहां से आपको लाना दोस्तों, तो 5 मल्टिप्लाइ 10 तू पावर माइनस 6 एक काम करो, 10 से उपर मल्टिप्लाइ करो, 10 से निचे मल्टिप्लाइ करो, क्यों पावर को मच्चे नहीं करना चाहता दोस्ते, तो 5 अपोन 10 मल्टिप्लाइ 10 तू पावर माइनस 5, यू कह सकता हूं दोस्तों, 0.5 multiply 10 to power minus 5 पे लेके आना है दोस्तो मैं कहने का मतलब है कि मुझे 64 से चलते चलते इसको 0.5 पे लेके आना है ये है तरीका 64 multiply 10 to power minus 5 5 multiply 10 to power minus 6 तक लाना है नहीं पावर को साइड में करने के लिए दोनु से इम पावर कर ले इसके दोस्तों 10 से multiply कर दिया, 10 से multiply कर दिया, it becomes 10 2 पर minus 5 है, तो ये 10 बच गया, ये 0.5 multiply 10 2 पर minus 5, पाउर्ट कर देंगे पर, तो कहने कारता है, 64 से तेरे को 0.5 पे आना है, कितने सीडियां उतरना है, बोड खाली करना, कितने सीडिय उतरेगा, आजा, 64 पे है, एक सीडिय उतर 32 पे आएगा, उतर 16 पे आएगा, उतर 8 पे आएगा, उतर 4 पे आएगा, उतर 2 पे आएगा, उतर 1 पे आएगा, पाउंट 5 पे आएगा, ये तेरी सारी सीडियां हो गई, गिल्ले 1 सीडि, 2 सीडि, 3 सीडि, 4 सीडि, 5 सीडि, 6 सीडि, 7 सीडि, 7 सीडि बाद आ जाएगा, 1 किसी एलान सुरा और घ। यह इसका दोस्स जवाब, पले बड़ी बात समय रहे हो, चोषट से पाइंट फाइब तक आना था, तो चोषट से पाइंट फाइब बत्ती सोला अधे करते करते कहा तक आयरे, सब्सक्राइब पाइंट फाइब तक शीरी वह कुछती हो गी थी सेवन एक शीडे किते तीन दिनकी फाटी 21 शांदर ऐसे कि उपर जाना हूँ सीडेट चड़ जाओ निचा आना हो सीडेग उतर जाओ एक शीडेग बोले तो एक अफ लाइफ तोके थैंक यू दोस्तो कुशन नंबर बारा जो है वो देखा जाए तो नुकलियर फिजिक्स का बहुत शांदर कुशन है कुशन को देखने से पर ले वास सुन ले यदि कहीं भी एक एम यू का मास्क डिफेक्ट होता है तो 931 931 मेगा इलोक्टरोन वोल्ट की इनर्जी पै आते हैं तो 0303 MU का मास्क डिफेक्ट होता है भाई साब मैं बुद्धि लगाऊंगा है नहीं मैं इस 931 को 0303 से मल्टिप्लाई करता हूँ मुझे दोस्तों लगबग याद है इसका आता है 28 मेगा इलोक्टरोन वोल्ट फिर कहता है प्रती नुकलियोन बाइंडिंग इनर् तो आप इसको चार से डिवाइड कर दो तो दोस्तों इस साथ चोग 28 लगब किस आंसर के आएगा आपका साथ आएगा इसको आप याद भी कर सकते हैं कि हीलियोम नाभिक के निर्मान में जब दो नूट्रोन और दो प्रोटोन मिलके नाभिक का निर्मान करते हैं तो 27 क्या आपके दोस्तों क्यूश्त नमर 13 जो है ना इसको भी करने के अलग अलग साथ के अलग तरीके हैं पर मेरा एक अलग तरीका अपना क्या तरीका है कि दोस्तों ये 90 X 200 एक्वल टू 80 Y 168 देखो जी यहाँ अलफा निकलेगा या बीटा निकलेगा और गामा हमेशा निकल लेकिन याद करो हर अलफा के बाद एक गामा निकलता है हर बीटा के बाद एक गामा निकलता है अप गामा क्या है देखो किसी बंदूग से गोली निकलती है ना तो पिछे बंदूग की नरिस दुआ निकलता है ना बंदूग से गोली निकलती है वैसे एटम से जब कोई प लेकिन जितने अलफार बीटा निकलेंगे उतने आपके गामा निकलेंगे अब तू जानता है कहीं अलफा निकलता है तो एटोमिक नंबर में दो की कमी आती है एटोमिक मास में चार की कमी आती है बीटा निकलता है तो एटोमिक नंबर में तो एक की वर्दी होती है और एटो नमर बदला, अलफा से एटोमिक नमर भी बदला और एटोमिक मास भी बदला, तो एटोमिक मास क्यों किसने बदला रहा है, अलफा ने, बैस मैं स्टार्ट यहां से करता हूँ, 200 से 168 पे आया, तो मेरे 32 की कमी हो गई, 22 बिना पंड़जी को पूछे, अलफा का मान आठ कर दे आठ चोग 32, आठ अलफा निकले, तो नीचे कमी हो नीचे 16 की, आठ दूनी 16, पर दोस्तो कमी किस की हुई, दस की, इसका मतलब दोस्तो 6 बिटा निकल गए, तो गामा तेरे 14 होगी, तरीका यह होता है, आंसो जो क्या है, आठ अलफा, 6 बिटा, आठ अलफा, 6 बिटा, यह चेंज करता है, हमें क्या पता है, अलफा, इस प्रकार की प्रब्लम, हमें साथ अलफा मास से होंगी, दोस्तो 32 कमी होई, 4 होते हैं अलफा में, 8 जोग 32, 8 अलफा निकले, 8 अलफा निकल गए, तो नीचे वह 16 की कमी करेगा, तो कमी किस की हुई, 10 की, इसका 6 की वर्ती होगी क्योंकि एक बीटा, एक ये वर्ती करता है, 6 बीटा होगे, ओके, धैंक्यू, दोस्तों फिर से, कुछ नुक्लियोंस बिलके, एक ने नुकलियोंस का निर्मान कर रहे हैं, अगरा साब कहता है, उसके को बतला, उसके आभा मंडल में, हीलियम को औक सिल्ट चेंज करना है, द अब वही बात, मास दिफेक्ट निकाल लें, मास दिफेक्ट, तो मास क्या होता है, लेट का मास माइनस, राइट का मास, ओके, अब जा, कितना हीलियम का मास, यह दा, 4.0026 माइनस, इसका मास कितना हा है, 15.9994, और यह सर्किस में है, AMU में है, अब देख भाई, आगे में जाल दे जो डिफरेंस आएगा उस डिफरेंस को 931 मेगा इलक्ट्रोन वोल्ट की उर्जा निकलती है इसका मास डिफरेंस निकलेंगे उसको 931 से मल्टिप्लाइए करेंगे तो जो गुना भागबन करके देखी है दोस्तों इसका मास डिफरेंस आया है 4 मेगा एलक्ट्रोन वोल्ट फिर सुन लो डियर बहुत इजी क्विशन है सब वे रिद्धी होती है आपको केवल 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 करनी है इससे आसान क्विशन नहीं है कोई बट यह पता होना ची एक एम यू ब्राबर 931 मेगा एलक्ट्रोन वोल्ट ओके थैंक यू हाँ डियर त एक्टिव नुकलिस की संख्या लेम्डा डिके कॉंस्टेंट एन क्या है ती समय बाद बचे हुए एक्टिव नुकलिस की संख्या एन नोट प्रारिम्बिक सेक्रिय प्रमाणों की संख्या लेम्डा चेन यह तांक एन क्या है ती समय बाद हमेने पता ठी क्या है ती समय बा है समान है कितने समय पस्चात X1 X2 का रेशियो 1 is 2 1 upon E हो जाएगा देख लड़के तो ऐसा कर इसको N equal to N note E की power minus 5 lambda T दूसरा इसको N1 बोल दे इसको N2 बोलना पड़ा का प्रहुना N note E की power minus lambda T इसमें देख इसका भाग दे तो this equal to 1 upon E मैं नहीं कह रहा है अगला कह रहा भाई या N1 N2 क्या है बच्चे वे प्रमानों की active atom संग क्या वो अगला खूद क्या रहा है 1 by E बस यह ले तो तेरे सामने यह cancel out हो गया यह E की power क्या भाई 5 समझे यार यह minus 5 lambda T है उपर जाएगा तो तो क्या बचाएगा minus 4 lambda T equal to क्या है E की power minus 1 अठादो यार 4 lambda T equal to 1 आपको क्या चाहिए भाई आपको क्या चाहिए टी चाहिए तो यह ले 1 upon 4 lambda T equal to 1 upon 4 lambda तो यह देखो जेल तो देखा जाए तो एक ही formula है इस टोपिका मास्तर formula यह यह N equal to N note E की power minus lambda T है इसके बाद इस सारे formula बनते है मूल formula है मूल चाहिए इसके ओके थैंग्यू दोस्तों question number 16 मेरा फिर वो किस्टों आगे सीडी वाड़ा सीडी उतरना मुझी आगला कहता है कोन सा कतन सही है अरद यू क्या है एक माँ है वो कहता है तीन मेहिने बाद साथ बटे आठ भाग बचेगा चार मेहिने बाद यह बचेगा तो पूर्ण विख्ठी तो आप जाने तो हमेसे कभ होता है अनंत तेम पे होता ह यह गांट बान लो साथ कहता रिर्ट्विटी कि अनंत समय के बाद उसका पूर्ण विक्टिन होगा तो यह तो कभी हो नहीं सकता तीन मेने के बाद इतना बच जाएगा क्या बच जाएगा मैं यह कर दू देख तेरे पास स्पोज कर तेरे पास कोई पदार्थ एक है ठीक है एक सीडी के बाद वो कितना बचेगा एक बचा दो फिर एक सीडी के बाद कितना बचेगा वो एक बचा चार फिर वो कितना बचेगा एक बचा आठ एक सीडी, दो सीडी, तीन सीडी तीन सीडी का मतलब एक मन्त तो तीन सीडी होगी तो तीन सीडी बाद एक बटा आठ बचा एक बटा आठ बचा इसका मतलब साथ बटा आठ है डीके हो गया यह क्या कहता है तीन मेहने बाद पदार्त का साथ बटा आठ भाग विक्टित हो जाएगा बिल्कु सही बात हो गया तो इस तो इसमें पैनिक नहीं हो मानो एक है एक सीडी के बाद एक बटा दो एक बटा चार एक बटा आठ तीन क्यों लिया मैंने अगला तीन महने के बाद की बाद कर रहा है तीन सीडीया है तो तीन दिन के बाद या तीन महने के बाद तो तो जो टाइम का स्केल लिया है हाफ लाइप में कोई काम आ जाएगा ठीक है तो एक बटा आठ बचा पूल कितना था एक तो कितना डिके हो गया सेवन अपॉन एट थेंक यू दोस्तों किस्ट नमर सेवन टीन पड़ते चरिफ कुशी आ गई यार पेज धाली कर रहे हैं यह दोस्तों मेरा प्रिया प्रशन है याद करना पड़ेगा इसको करना पड़ेगा वाइज डोक्टर बनना है तो खास बात ने दोबार तारी करने निटके फिर कोचिंग बाना है किसी में नहीं आना न पढ़ ले याद कर तेरा पॉइंट छे इलक्ट्रोन वोल्ट माइन माइनस एक पॉइंट पांच इलक्ट्रोन वोल्ट है माइनस पॉइंट आथ पांच इलक्ट्रोन वोल्ट है और जीरो इलक्ट्रोन वोल्ट याद रखना पड़ेगा किसके लिए हाई टोगन के लिए यह सब ड़ेगा किसके लिए माइनस तेरा पॉइंट छे माइनस तीन लोक्टोन वोल्ट और इससे में कुदा बारा पॉइंट साथ पांच लोक्टोन वोल्ट याद करने पड़ेंगे सेकिन से फर्स्ट में आएगा दस पॉइंट दो लोक्टोन वोल्ट थर्ड से फर्स्ट में आएगा 12.1.5 लोटन वोल्ट फोर्ट से फस्ट में आएगा 12.75 लोटन वोल्ट याद कर ले भईया नहीं है तो ओके परसन में आजाओ क्या कहरा परसन भईया साब कहता है कि 12.75 का फोर्टोन लिया तो भईया चोथे कोस में चला गया वापस खाली कर पेज दोस्तों चोथे में चला गया तो दोस्तों अब वो कहता स्पेक्टरम कितने बनते हैं तो एक बास सुन ले इसका एक फोर्मला है चोथे में चला गया हूँ तो चोथे से चोथे में कुदेगा ने चोथे से तीसरे में कुदेगा चोथे से दूसरे में कुदेगा चोथे से फैसरे में कुदेगा फिजिक्स तो कहती है ये N N-1 upon 2 N का मान 4 Multiply 3 बटे 2 6 मैं ऐसा नहीं करता लेकिन मैं क्या करता हूँ फंडा सुन ले जिस सेल में खड़ा है वहा ना इमिशन है ना अब जो से उससे एक कम कर ले तो चोते हम खड़ाना तो यह ले तीन दो एक इल है इच्छा हो गया तो तीन तो लाइमन है दो बामर है और एक पास्चान यह सही तरीका है इसका छे स्पेक्टरम है स्टार्ट तीन लाइमन दो बामर एक पास्चान डियर जिस कोस में खड़े हो उससे एक कम करके गटेव करम एक तका जो जोड़ दो फोम लाता है बाईचान से पूछले डियर इस कुछण में कितने स्पेक्टरम लाइन वीजीब लाइट में आएंगी कितने दृस्चे प्रकाश में हैंगी तो हम जानते हैं लाइमन आती है परइवान लिछेतर में बामर आती है दृस्चे लिओ अचेतर में यह है स्रियर फोमुला इसका N equal to N minus 1 by 2 तो सिंबल फोमुला है पंडा यह 3, 2, 1, 6 जोड़ हो गया, 3 लाइमन तो बामर, एक पस्चान, थैंकियो दोस्तो क्यूश्टर नमबर जो 18 है उसमें हम जानते हैं, यह दर फोड़ का परियोग है जानते हैं क्या होता है यह एटम होता है, उस पे अपने यह बंबार्मेट करते हैं तो ऐसे मूड़ जाते हैं लाखों में से एक ऐसा है जो ऐसे घूम के आता है दोस्तो उसका B value अपन जीरो कहते हैं यार करना पड़ेगा आपने को, B बताओं क्या है एक चुन B यह होता है B यहां से डिफलेक्शन है पर यहां डिफलेक्शन जीरो हो गया न तो यह वापस मूड़ जाते है लाख में से एक ऐटम वापस गूमता है जिस बताया था कि परमानू के अंदर एक पोजिटिव चार्ज भी है जो अलफा को वापस मूड़ रहा है और वो बहुत छोटी जगह रखा हुआ है याद है ना इसे दोस्तो नाभी का डेंसिटी बहुत जादा होती है तो यह याद रखना पड़ेगा है जब एक स्वस्य पर गूम गया तो संग्ठक प्राचाल जो है वो आपका कितना हो जाएगा है दोस्तो जीरो हो जाएगा तेंक्यू दोस्तो किस्ट नम्र उनिस देखो मने बस सुरू में कहा था कि फोटो इलेक्टि इफेक्टो टोपिक में आपतित फोटोन की यदि आप फ्रिक्वेंसी बढ़ाएंगे आवर्ति बढ़ाएंगे तो इमिट इलेक्टोन का स्टोपिंग पोटेंशिल बढ़ेगा तो समंद हो गया फ्रिक्वेंसी का समंद होता है पोटेंशिल से अब यदि आप उस पे आपतित फोटोन की संख्या बढ़ाएंगे संख्या मतलब इंटेंसिटि बढ़ाएंगे तो दोस्तो नंबर उग्ट्रोन अधिक निकलेंगे अधिक निकलेंगे तो आई इकवल इकवल टू डीक्यू भाई डीक्वेंट्य करन्ट अधिक हो जाएगी तो फ्रिक्वेंसी का समंद पोटेंशिल से है intensity का समन्द current से है तितावर्ती का समन्द विहोश से है फीवर्ता का समन्द धारा से है और यह तेरे सामने स्पस्ट है तो आपका कौन सांसर हो गया दो सुझत फस्ट आंसर हो जाएगा कहीं को दिक्कत नहीं सीधी सीधी बढ़ता जाओगे आपके current बढ़ते लिए दोस्तो question 20 देखो hydrogen के emission spectrum ब्रामर्शनी की तरंग धरे गठती है ब्रामर्शनी की बात नहीं है कोई स्रीज हो आप जैसे जैसे आप उपर जातो एक से दो मेगे दो से तीन मेगे तो इनरजी का मान तो बढ़ता है पर difference of respective orbitals energy घठती है ठीक है dear तो आपकी तरंग धरे घठती है तो no doubt है दोस्तो आपकी रेखाएं पास पास आएंगी तो आपके तीवरता कम हो जाएगी तो इसका answer क्या हो गया second रेखाएं पास पास हो जाएंगी तो आपके तीवरता कम हो जाएगी क्योंकि अगला सापके ता लेमडा घठती है तो इनरजी का लेवल दोस्तो उपर जबढ़ता है लेकिन वो पास पास आजाती है तो इसके इंटेंसिटी कम हो जाती है तेंक्यू दोस्तो 21 एक अलफा 6 होता है एक बीटा 6 होता है अलफा में याद करो एक औप्डेक अफा को नर्फा 12 होता है अग्ला साप कहता है रेडियोक्तिव सबस्टेंस डीके और बन तरिटी टू एक से एक बट्टा बत्तीस में आ गया चल बना सीडी एक से घटके काँ पर आएगा एक बटा दो से कहां जाएगा एक बटा चार पे एक बटा चार से कहां जाएगा एक बटा आठ पे वहां से कहां जाएगा एक बटा सोडा पे वहां से कहां जाएगा एक बटा 32 पे बोल हाया न हो गया एक बटा दो एक बटा चार एक बटा आठ पांस दिन की, तो हाप लाइब क्या हो गई, पांस दिन, थेंगे हो, दोस्तों, क्विश्टन नम्बर 23 जो है न, वो एक हमारा इसका मास्टर फोर्मला है, इस टोपीका, एक्वल टू, लेमडा एन, एन, सक्रिये एटम्स के संख्या, लेमडा, डी के कॉंस्टेंट, एक्टिविटी, सक्रिये ता, अब एक बास लेमडा क्या है, तो अपने जानते हैं, याद याद करें क्या है, टी हाप इकुल टू क्या होता है, पांट, सिक्स, नाइन थरी बात, अब आजा देख, एक्वल टू, जहां लेमडा लिखावा था, तो लेमडा को इधर ला, तो यहां क्या हैगा, पॉइंट, सिक्स, नाइन, थ्री, अपॉन, टी, अब टी हाप नहीं लिगाओंगा, टी का मतले मेरी हाप लाई भी यहां पर, मल्टिप्लाई क्या है दोस करूँगा आपके लिए पूरा, तो कर दूँँ आपको उतलो, 0.693, टी कितना पुतर, 1.5 मल्टिप्लाई 10 to 17, और एन कितना है, 25, यह मिटा देंपन, 25 मल्टिप्लाई 10 to 20, देख भाई मेरे, ऐसा कर, यह 10 to 17 को काट, तो यह तरह क्या बचेगा, कि यह 10 to 3 बचेगा, इस एक बिंद्य को यहां से काट दे, दोस्ते, काट दिया इसके बिंद्य को अपने, तो यह 10 उपर ओड़ा दे, इसको क्या बोल दे, चार बोल दे, यह तेरा कितना है, 15 है, इसको थोड़ा सा नीचे और हजार कर ले, अड़ाते इसको, तो हजार करेंगे यह, तो यह कट करो, डाइसो हो गया, ठीक है डाइसो में इसमें आप भाग दोगे, तो लगबग भाग जाएगा, चालिस बार, डाइसो को चालिस सिगुना करोगे यार, तो यह 10 हजार के आसपास कहीं होगा, तो इसका आंसर होगा, नो हजार के करीब, अप्रुक्ष्ण गुना बाग किय कहने का मतलब कियल कुशन बड़ी नहीं है, तो आप कर लेना इसको, मुद्दे की बात वो इती डियर, यह फोमला है, एक्वल टू लेमडा है, ओके तैंक्यू, 24, आपको मनें आंकड़ याद करा दिया, अगला कहता है, पॉइंट 85, एर चोते सेल में है, चोते सिकूद के में आया, याद के लिए 12.75, यार 12.75, तैंक्यो, डियर क्यूशन नमर 25, यह बहुत प्यारा क्यूशन है, इसका सिदा फोमला होता है, एक्वल टू टू पीसी, अगला साब कहता है, इतने उर्जा वाले फोटोन का समवेग क्या है, ठीक है, प्रकास का वेग, फोटोन का व उन बोले तो, C3 multiply, 10 to power 8 equal to क्या आगया, ठीक, बता, क्या दिक्कत है, अब देख दियर, यह तिरा 9 है, ठीक है, यह minus 19 है, यह 8 उपर जाएगा, तो minus तो और बढ़ा देगा, तो 10 की power क्या हो गया, minus 21, और 1.6 में तो 3 का भाग देगा, तो यह 0.5, तो 0.5 multiply, 10 की घात minus 21, 0.5, और 5 को 0.5 को 0.5 करेगा, तो 22 हो जाएगा, यहां सो गया, क्या दिकता है, 5, 5, 3, 3, 10 की power minus 22, ओके थेंगे, दोस्तों, क्यूस्तों, क्यूस्तों, इंटेंसीटी का सित्व समझ किससे है, करेंट से, अग्रा साफ कहता है, प्रकास शेल परियोग में, प्रकास उनको फोकुस क दोस्तों आदा व्यास होता है, तो एक्चिल में वो डी स्कौर के डाइट परियोग लिया, और प्रबलता आई है, अब आप सोचो, व्यास आदा और व्यास तो इंटेंसीटी वन फोर्थ होगी, तो करेंट भी वन फोर्थ होगी, यहलों सिंपल बात है, ओके तैंक्यू, यह दो आ गया है बाई क्युष्छन 27 मैं नहीं चार्ट इंगे थी क्यों बूलगे गया लिए या इस तें फोटो एलेक्टिर क्यों जिस पर आइस्ट नोड पूसकार दिया गया है ता वो यह दो पता है एयरा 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 थर्ड सिंपल सी बात है ठीक है डियर तो यह बहुत अच्छा कुछन आप यह याद है ना जहां से टोपिक सुरूवाता है स्टार्ट है एंस यह बाता है H new equal to H new note प्लस ईवी नोट, ओके थैंकियो, दोस्तो, क्षिशन नुमर ट्विंटीएट, मैंने बार बार एक बार एक बात कह रहा हूँ, मोडन फिजिक्स में साथ आठ डेटा हैं, जिसको याद होगे मास्टर पीस है, मुझे ने पता है क्या पूछता है, मैं तो एक बार जानता हूँ दोस्तो, इतना है पता है मेरे को, इक वल टू, बारा हजार, चार सो, अपोन, लेमडा, इन, अंगस्टरंग, दिस इलक्टरन फिक्स है, लेमडा किसे बोना चाहिए, अंगस्टरंग में, बारा हजार, अब यह कैसे आता है, क्या आता है, अब यह क्या कहता है, इसका इतना कारिया फिलन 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 है, इसका यह कारिया फि गया, 124-133 को डिवाइड किया मैंने, तो मेरे पास इसकी वेलिवाई 3.75 लॉल्ट 3.75 लॉल्ट यानि दोस्तो, इस इंसिडेंट फोटोन के इनर्जी है 3.75, तो जिस मैट्रियल का कारिय फिलन 3.75 से कम है, वहाँ इलोक्ट्रोन का इमिशन हो जाएगा, तो कलर चेंज कर ले भाही तेरे लिए, देख डियर, इसमें नहीं हो सकता, इसमें नहीं हो सकता सोडियम में हो गया और पोटेशियम में हो गया, सोडियम में हो गया और पोटेशियम में हो गया, ठीक है अब किशन तो कुछ ये बन सकता है, मूल बात क्या है, incident photon की energy निकाल ली, निकाल ली डियर, work function दिया हुआ है, incident photon की energy, जहाँ work function से कम है, वहाँ तो emission होगा नहीं, और चाहँ incident photon की energy, work function जादा है, emission हो जाएगा, बासा कुछ भी हो भाईया, तेरे सामने मैं दोनों किशन कर दिय की best problem है, समवेग अमेसा conservate होता है, चाहे आपकी elastic collision हो, चाहे no elastic collision, गटना कुछ भी हो, momentum is always conservate, यह साब कहता है, प्रारम में M दरेवान का नाभी इस्तिर है, दोस्तों प्रारम में वो इस्तिर है, इसका मतलब V zero है, तो गटना से पहले इसका momentum zero है, तो गटना के बाद भी zero ह कैसे होगा, तो दो चीजों का समवेग गटना के बाद zero है, तो इसका मतलब दोस्तों निश्चित रूप से उन दोनों का तूट गया, तो दोनों खंडों की lambda क्या होगी, एक अनुपात एक, समवेग दोनों बराबर होंगे, तो आप देखों दोस्तों, यह एक bump फूटेग यह पार्टिकर निश्चित रूप से ऐसे जाएंगे, क्योंकि विप्रीत नहीं जाएंगे, तो मोमेंटम का टोटल के भी zero होई नहीं सकता, तो ऐसे यह जाएंगे, ऐसे जाएंगे, तो दोस्तों किस से जाएंगे, same momentum से, equal and opposite, तो momentum is equal and opposite, तभी दोनों का सम क्या होगा, zero, क momentum is equal है, तो lambda भी equal है, answer क्या हो गया, one is two one, thank you, dear, question number 30 है, यह मैंने आपको सुरू में समझा दिया था, एक पेज खाली करने, पिर से कह दूँ, कि दोस्तों किसी material पे, तो किसी material पे, यहाँ lambda क्यों ले रहो हूँ मैं, क्यों क्यों ले रहो हूँ मैं, क्यों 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 ले रह equation है, अब आपका जो प्रशन है, लो में इसको मिटा के, आप इसको प्रशन पुड़ो पुरा, पढ़ लिया, और बोलू, क्या कहता है, एक matter है, उस पे lambda का photon डालते है, तो stopping potential 3V note है, two lambda का डालते है, तो stopping potential V note है, तो मुझे इस matter का three sold wavelength चीए, देहली, तेहरी यह चीए, आज सबसे पहले, SC by lambda तुने डाला, तो SC lambda note, 3EV note, 3E, इसे multiply करता पड़ेगा, उरजा है, फिर दोस्तों, आप इसको two lambda डालते हो, ओ पुतर, यह कभी change नहीं होना है, क्योंकि एक पदार्त अवरक function change नहीं होता है, और यह तेरा क्या हो गया, EV note, अब एक आम गनित क्या कहती है, 3 से multiply कर दे इसको, है ना, इसको तो 3 से multiply कर दे, यह 3, यह 3, ओके डिये, 3 से multiply करके तो minus कर दे, minus कर दूं, तो यह minus, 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 तो यह तो तो तेरा खतम हो गया, यह तेरा क्या है, SCY lambda, minus, 3 SCY, 2 lambda, equal to, यह 3 यह रहे हैं तो यह तेरे सामने है, SCY lambda में से, minus 3 SCY lambda जाएगा, तो क्या बचेगा, minus, 2 SC बटे, lambda note, ओके डियर, यह तेरा SC बटे lambda है, यह तेरा एक है, यह तेरा डेड़ है ना, तो डेड़ है तो क्या बचेगा, minus, half, SC upon, lambda, equal to, minus, 2 SC upon, lambda note, SC, SC, cancel out कर दे, minus, minus, cancel out कर दे, तो क्या चीर है, lambda note, उसको उपर लेके जा, तो यह तेरा क्या आगया, चार बच्टे, यह lambda उपर जाएगा, ओ, सोरी, सोरी, यह तेरा 4 lambda, lambda note उपर तेरा गया, क्यों से नमाजा, तो lambda note equal to, 4 lambda, इलान सुरा गया तेरा यार, रटा ने माल, आप गवराएं ने, दोस्तों, हम भी आपके क्योंता कैसे, मैं सुट कर रहा हूँ, कोई चीजी गल्स बोल, इसको हम ड्रोप कर सकते हैं, कट कर सकते हैं, क्लास नहीं है, यह ओफ लैंड क्लास नहीं है, लेकिन इसलिए क्या जाता है, ताकि पता लगे कि आदमी जो करता है, तो वो किस तरह प्रोडम फेस करता है, उसक पढ़ाना, पर एक्जाम में जब बच्चे के साम दोनों उपसना आते हैं, तो इन दोनों इस एक पिट्टिक लगाना तफ जो होगा है, थोड़ा समदना पढ़ाएगा इसको, पास रूप जो, जो साब कहता है, कि इंसिडेंट फोटोन की लेमडा चार हजार से तीन हजार दान चाहूं, आपकित फोटोन की इनर्जी आप लेमडा दी आप घठा रहे हो, तो दोस्तो, इवी नोट की वेल्यू बढ़ेगी, बोलो हाया ना, दान दो क्लास, एच न्यू इक्वल टू, एच न्यू नोट प्लस, इवी जीरो, जैसे जैसे बढ़ेगी, वैसे वैसे, क्या बढ़ेगी, यह तो कॉंस्टेंट है, बट स्टोपिंग को नगेटिव अलग से साइन मी करना, स्टोपिंग का मतलब बताओं क्या है, कि बेटरी का नगेटिव सीरा जुड़ा हुआ है, बैस यह काम कीजिए, अब देखो, चार हजार से कितनी उर्जा बनेगी, तो ब बार गया, फिर चार बचे, तो अल्मूस्ट तीन पॉइंट एक लोक्रोन बोल्ट आ गया, दूसरा क्या कहता है, इटू इक्वल टू, वोई बारा हजार चार सो बटे, च्छतिस सो, वोई लोक्रोन बोल्ट, दोस्तो, अब इसमें च्छतिस का भाग दो, तो एक सो इसका भाग देके, आप देखेंगे, तो एक्जेक डेटा क्या आएगा, तीन पॉइंट है, तीन पॉइंट चार पांच, बस, अब तीन पॉइंट एक से तीन पॉइंट चार पांच पे गया, तो दोस्तो किसका डिफ्रेंस आया, पॉइंट तीन पांच का, आंसर क्या आ गया 07 तो के दिया वो तो सेल से दूरी चेंज़ की डूरी चेंज करने से याद करूं रहेगी दूरी से intensity change होती है intensity का दोस्तो याद करो potential से कोई समंद नहीं है तो point 6 की point 6 रहेगी याद है ना potential समंद तो incident photon की frequency से है उर्जा से है intensity या संक्या से नहीं है देखो दोस्तो question number 33 में equation balance करनी है उपर का भाग उपर के ब्रावर नीचे का भाग नीचे के ब्रावर तो करो देखो उपर one one zero balance है यह one यह minus one गड़बड है यह one plus one यह है पर नीचे गड़बड है नीचे भी सही है लेकिन यह anti particle नहीं है आप जानते हो ना उसके साथ अमेशा क्या निकलता है के anti particle निकलता है इसमें सबस्टे बात है अमेशा क्या निकलेगा anti particle तो आपके सामने इस तोड़ाव सही कर लो इसमें यह new bar है तो देखो zero तो one minus one का हो गया zero यह zero हो गया यह electron है उसके साथ क्या निकलेगा anti neutrino निट्रो नहीं एंटी निट्रो ये क्यों निकलता पता किसी को भई ये निकलता है दोस्तो उर्जा और संबेक के स्रेंक्षन के लिए मूल से कहूं तो ये एंगुलर मॉमेंटम कंजरिवेशन को फुल फिल करने की निकलता है जिसका कुँद करना तो ये मास है और ना इसका कोई दोस्तो चार्ज होता थेकर है ये निकलता है तो एक आगे बढ़ J¹ए एक आगे बढ़ जाए एक आगे बढ़ जाए इसका मतलब एक एक अटोमिक नमबर बढ़ जाए एक अटोमिक नमर किसे बढ़ता रहे बीटा चाहे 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 ओके थैक्यू 36 in a sample of radioactive material what percentage of the initial number of active nucleus will decay during one mean life mean life 63% सुन लो हाफ life में आदा डीके होता है आदा बसता है mean life 63% हो जाता है और 37% बसता है एक बास उन्हें डार है average life is always greater than half life क्योंकि half life वह समय है जा 50% तोटता है mean life वह समय है जा 63% तोटता है तो common sense की बात है पचास तूटने में और 63 तूटने में ज्यादा समय कान लगेगा 63 में इसलिए इसको बहुत पर पॉइंट है लिए टी एवरेच ग्रेटर देन टी-हाफ जाता है जाता है जाता है तो उर्जा और लेम्डा को जोड़ जानते हैं प्येकले क्या होता है ह ह्पाई लेम्डा ठीक है डिये टी एकुले तूछ एम तो आपके सामने लेम्डा mango क्या हो गया Arsenal हो खलए प्या हो गया है फ्यवफ प्य आजोटा है अप जांते हो उपर से किराते हो कही तो क्या होता है तो जानादाँ क्या है वी था, दोस्तों तेरे सामने सामने आ गया ना तो लेमड़ा इनवस्ली प्रपोस्ट्नल भी तो लेमड़ा इनन्वस्ली प्रपोस्ट्र mound h टो व्य यह एंच वे तो जाएगा गा मैंने साफ, वह चलिए सिंद्धी तो थरी दरी वो कहता, consider a beam of electrons, देखो, beam of electrons, अब तक हम क्या कर रहे थे, photons incident कर रहे थे, beam of electrons, each electron with energy e-note, incident on a material, surface kept in a indicated chamber देन, कोई निर्वातित चमबर है, दोस्तों, कोई फ्रेक्रिंट पड़ता, आप electron डालोगे ना, इसकी energy e-note है, तो पहला है, कोई भी electron, उस नहीं होगा, किस नहीं का, electron, उस ही किया जा सकते हैं, electron की उर्जा e-note हो, यह कोई खास बात नहीं है, थर्ड देखो, electrons can be emitted with any energy, with a maximum of e-note minus five, five is work function, यह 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 यह, ओके डियर, यह यह तो कॉंशन्स की बात है, उसकी energy जो है, वो work function से ज़्यादा तो हो नहीं सी, नहीं तो काम नहीं नहीं कि मुझे याद, अब भी याद है, मैं 2013 से 2019 के जब previous paper के solution कर रहा था ना, तब equation आया था, कि याद अच्छतरे मेरे सो, शुरू कर, करे, आजाओ जे, एक electron है, mass M है, यह इसका initial velocity है, और यह को electric field है, दान देना रहा है, यह i-capper है, यह j-capper, यानि कोई एक particle, charge particle है, electron charge particle है, व lambda note की value H upon MB note दी है, अब वो कहता है, इसका T समय के बाद lambda क्या है, और दोस्तों इस प्रकार से इसके object दे रहे हैं, ठीक है, तो आप page खाली करें, मैं इसको दोस्तों पूरा sold करना सुरू करता हूँ, देखो dear, सबसे पहले, आप जानते हो, F equal to क्या होता है, MA, और एक F equal to क्य होता है, क्यों ही, ओके dear, तो इस पे force लग रहा है, क्या, E, E note upon M, और किस cap में हो, J cap पे हो, इसी बात है, और dear, V equal to क्या होता है, U plus 80, V क्या है, initial velocity, U क्या है, एवर कुछ दिखा मेरे को, U plus initial, क्या है initial, देख, V note I, वापस आजा, तो ये तेरा कौन है, V note I cap, plus E, E note M, J cap, अब तु जानता है, यार, ये velocity का component है, तो ये X, X पे है, ये Y पे है, तो आप जानते हो, निकालते है, resultant, तो A1 square, plus A2 square का, under the root, okay dear, और T से, प्लिज़ ती से multiply हैं, क्यों है, T सात रहेगा, अब दोस्तों, इसका resultant V निकलेगा, वो क्या निकलेगा, तेरे सामन है, देख, V note square, plus E square, E note square, T square, M square, देखे, क्यों कर रहा हो, या, simple है, ये X component है, भाई, component, बुल गया, क्या, A equal to A1, I cap, plus A2, J cap, plus A3, K cap, तो what is value of A, A1 square, plus A2 square, plus A3 square root, okay dear, ये तरह V हो गया, अब मैं इसको यहां से मिटा देता हूँ, कि इसकी मिज़ूतनी है, मेरे को बोड़ खली से तरह बड़ा गुणा भागए, अब तेरे सामने सामने भाईया, ये V आ गया, अब इसमें एक मजबूरी है, मैं V note को बाहर निकालूँगा, क्यों मुझे object मिलाने पढ़ेंगे इसके या, तो one plus, देख, E square, E note square, T square, M square, और V note square, आगया डियर, अब अपने लेम्डा लेम्डा एकुल टू क्या होता है, H by P, P क्या होता है, M अब ये तो करना है, तो आजा, तो लेम्डा एकुल टू तेरे सामने सामने, H उपर है, ठीक है डियर, M तेरह ही है, M को बाहर लगा ले, कोई दिकत नहीं है, अब तेरा V, तो V क्या है रहे, V है, V note तो बाहर निकाल 1 प्लस E square, E note square, T square, M square, और V note square, ठीक है डियर, अब वापस क्यूशन में आए एक बार तो, क्यूशन क्या कह रहा तेरह देखे, लेम्डा note क्या है, H M V note देखे रहा, वापस का लेकर, H M V note क्या है, क्यूशन में या, लेम्डा note, वापस क्यूशन में आजा, तो तेरे सामने लेम्डा एक्वल टू, लेम्डा note upon, ये तेरह दो बचा हुआ है, 1 प्लस E square, E note square, T square, M square, V note square, क्यूशन में आजा बाईयर, तो ये, मिटाओ उसको, ये तेरे सामने फरमूला आगया दोस्तो, लेम्डा note ये रहा, 1 प्लस E square, E note square, T square, M square, V note square, ये तेरे सामने इसका, तेरा गड़बड कर रहे हैं आपने, E square, एक मिनिट, एक मिनिट भाई, रूट तो, हाँ, बिल्कुश सही है साब, इस कांसर second रहेगा, क्योंकि फॉर्थ में रूट नहीं है, इस कांसर क्या रहेगा, second, 13, okay, thank you, dear, इस formula को, इस question करने के कई लोग कई तरी काम लेते हैं, मैं एक simple एक तरे काम लोगा, दोस्तो मैं जानता हूँ, E का एक formula होता, E equal to minus 13.6, Z square upon N square, यह दिए मैं बात करूं हाइटल परमानू की, तो Z का मान एक रखता हूँ, N का मान एक रखता हूँ, तो first course की विल्यू क्या होती है, minus 13.6, second में क्या होती है, minus 3.4, तो दोस्तो N तो second हो गया, अब Z, लीथियम का क्या है, 2 है, उसका 3 है, सोरी, लीथियम का 3 है, तो 3, 3, 9, तो दोस्तो E equal to minus 13.6, सोरी, equal to minus 3.4, multiply 9, 9.36, हाथ की 3, 30.4, याद करो इसको, कि सिर्दा बोलो ने यार, second course की हाइट निजिए क्या होती है, minus 3.4 है, उसको Z square से multiply करना, लीथियम प्लस 2 है, लेक 13 हो, और हाँ, यहाँ एक confusion हो तो भई, plus 3.6 है, और minus 3.6 है, अगला पूसता, binding energy, जो मैं से अपन जानते हैं, किसमें होती है, प्लस में होती है, थेंगे हो, हाँ डियर, कुष्ण 41, इस कुष्ण को करने के कई तरी के हो सकते हैं, बट मैं उस तरी किसी करूँगा, जो डेट कितनी है, दस अंगस्टरंग है, तो इसकी energy निकालो से इसी बात है, तो इसकी energy क्या होगी, 12,400 अपॉन 10 in electron volt, यह दोस्तों, एक चुल में आगी आपकी, 1240 electron volt, energy है, तो electron volt बोल दो, और supply है तो, volt बोल दो, बस, अब आप electron की lambda, मेरे को याद है, 12.27 अपॉन रूट V electron volt, sorry, sorry, अनस्टर, ठीक है, अब रूट V क्या 1240 है, अब शिदा करो, 1240 है, अब प्लीज धान देक लास, अब यह exam अभी है, competition है, दोस्तों, यह रूट 1240 है, 1240 का रूट देगो 30 का स्कॉर्ड नो सो होता है, 40 का सोड़ा सो होता है, तो लगब 35 का स्पास आएगा, अब 12 बटे 35 माल यह लो, चापकान सबागी है, ओके, तैंक्यो, डियर, यह question भी मेरी CD का ही है, थोड़ा सा दिमाग लगाना इसके अंदर, तो क्या कहता है, पास दिन में 10% 6 हो जाता है, माना की पहले सो है, धान देना, और पास दिन और 20 दिन है, मुझे 4 CD आना है, दोस्तों, पास दिन बा इसका 8 कम करेंगे, तो यह किस के अपास होगा, 74 के अपास होगा, क्यों दोस्तों, ठीक है है, और 7, 1 CD, 2 CD, और 74, कितना होता है, 7, तो लगबग 65% के अपास आगए, इस बादा अगे, thank you, question 43, एक नाभिक में 90 प्रोटोन, 144 नुकलियोंस से बना है, एक alpha कर्ड निकलता है, दोस्तों, एक अलफा कंड दोवारा, दो बीटा कंड, तो एक अलफा कंड जाएगा ना, तो अलफा कंड से मास में कमी होती है, चार की, तो वो तो दोस्तों, कोमन सेंस की बात कितना बच गया, 140 बच गया, और दो बीटा कंड, तो अलफा कंड से दो की कमी होती है, बीटा से दोस्तों की वर्दी होती है, वो 90 का अपना 90 वापस रहेगा, तो आंसर हो गया, 90 and 140, बिल्कुल सिंपर पूसे है, थेंकियो, दोस्तों, क्विश्चन में 44 जो है, वो छोरी का क्विश्चन है, एक बार पेज खाली करना, जो को हम सब जानते हैं, A equal to, दोस्तों, क्या होता है, लेम्डा N, तो एक चुल में अपने जानते है, D N by D T equal to लेम्डा N होता है, ये दोस्तों इसको बोलते हैं, विख्ठन की दर, activity, माइनस क्यों, क्यों समय के साथ गटना है, लेम्डा कॉंस्टेंट है, N क्या है, active nucleus संख्या, जो समय के साथ कम होना या नहीं, आप जानते हो, विख्ठन की दर, उस समय उपस्तित से करिये प्रमान संख्या की समानों पाती होती है, जैसे मालों के एक लाक एटनम पड़े हैं, half-life 5 गंटे, तो 5 गंटे क्या तूटेंगे, 50,000, अब मालों के पड़े 50,000 हैं, half-life तो आपकी वह 5 गंटे, क्यों तूटेंगे, 25,000, क्यो अब आप उसमें आएं, दोनु ग्राप को देखते हैं, तो साप-सा पता लग रहा है, देखो, ये स्लोप आपकी ज्यादा है, ये स्लोप आपकी कम है, तो स्पस्ट रूप से ठर्ड आंसर हो गया, एक अच्छे नियता में बीटा से अधिक है, परंतु सदेव बी से तेजी स आपकी ज्यादा है, तो स्पस्ट रूप में फारख है इसका, तो बहुत सिंपल सी प्रोण तो नहीं कर सकता है, बड़ आपकी करना पेज, माइनिस दी न बाई डी टी इकोल लेमडा बाई एन आपकरो, तो हो जाता है, तो हो जाता है, ओके थेंग्यू, हाँ तो दियर, प से किस कोस में आ जाएगा, सेकिंड कोस में, एक फोटोन का इमिशन हो जाएगा, फिर कहता है, आप्र टाइम इंटरिविल ओप ता ओडर ओप माइक्रो सेकिंड, अनादर फोटोन कोलाइड विस से हाइट्रोजन एटम, इलास्टिकली, विस एन इंडर्जी ओफिप्टिन वोल्ट, फिप्टिन वोल्ट बंदा क्या करेगा, तेरा पॉइंट छेतों खर्च होगा बाहर लाने में, और फिर उसको गुमाएगा, किस से, एक पॉइंट चार से, ओके डियर, तो इसका आंसर हो गया, दस पॉइंट दो इलेक्टोन वोल्ट उड़ जाका फोटोन होगा और एक पॉइंट चार पॉइंट वोल्ट उड़ जाका है कि एलक्टोन होगा, ओके डियर, तो पहला है, वो तो फोटोन निकालेगा, दूसरा इस एलक्टोन को भार लेके आ जाएगा, और बच्चिव इनर्जी है, वो इलक्टोन को गुमाने में खर्च हो जाएगी, ओके सिकर, फेस्बूक पेज को फोलो करो, और सिल्सी के वाटसप ग्रूप पे जुड़ जाओ, क्या करना उसके लिए, अपना नाम, अपना सिल्सी का रोल नंबर, या भार के बच्चे हो तो नोन सिल्सी ने, नीट के हो, या आईटी के हो, और वो वाटसप नंबर, जिसको वा होते हैं अपने कहा, CLCLIVE.IN पे, चाहिए IT हो, चाहिए नीट हो, ओके डियर, तो अब फिर अगरे टोपिक में आप से मिलते हैं, थैंक्यू, जै CLC